व्यक्ति का जीवन क्या है? अब आप कहेंगे जन्म और मृत्यू के बीच का समय और मृत्यू कब होती है? जब व्यक्ति श्वास लेना छोड़ते, हाथ पाप चलाना छोड़ते, सोचना छोड़ते ऐसा नहीं? देखिए, जल के मृत्यू तब नहीं होती, जब वो सूख जाती जल के मृत्यू तब होती है, जब वो प्यास बुझाना बंद कर देती सूर्य के मृत्यू तब नहीं होती, जब उस पर ग्रहन लग जा या जब सूरियास्थ हो जा सूर्य के मृत्यू तब होती है जब वो भविश्य में इस संसार के जीवों को प्रकाश की आशा देना छोड़ते हैं उसी प्रकार मनुष्य का अंत उसकी मृत्यू तब होती है जब उसके भीतर की करुणा का अंत हो जाए करुणा वो भाव है जो मनुष्य को मनुष्य बनाए रखती है जो एक मनुष्य को किसी और मनुष्य का कश्ट उसके अवशक्ता का अनुभव कराती है जो उसे बल देती है किसी और की सहायता करने के लिए उसे पात्र बनाती है इस रिष्टी का नियंता बनने के लिए देखे, संसार में मृत्यू केवल एक बार होती, तो उससे पूर्व क्यों मरना, इस करूणा को क्यों मारना, स्वयम को मनुष्य बनाए रखे, मृत्यू के पश्चाद भी जिवित रहेंगे। रादे, रादे